Subscribe to our channel and press the bell icon. प्रिय विद्यार्थी मित्रों, कक्षा दसवीं के पाँचवें पाठ अनोखे राष्ट्रपति, जिसे महादेवी वर्मा ने लिखा है, इसमें आप तमाम का स्वागत है। उम्मीद है आपको पिछला वीडियो पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं अनोखे राष्ट्रपति। हमने कल यहाँ तक ख़त्म किया था, अब दूसरे पैराग्राफ से शुरुआत करेंगे। उनकी मुखाकृति देखकर अनुभव होता था मानो इन्हें पहले कहीं देखा है। मुखाकृति यानी चेहरा, उनका चेहरा देखकर ऐसा लगता था ऐसा जैसे कि उन्हें पहले कहीं देखा है। अनेक व्यक्तियों ने भी उन्हें प्रथम बार देखकर ऐसा ही अनुभव किया। यानी दूसरे भी अगर कोई व्यक्ति ने उन्हें या किसी आदमी ने देखा होगा तो उन्हें भी ऐसा ही तजुर्बा हुआ होगा। बहुत सोचने के उपरांत ही उस प्रकार की अनुभूति का कारण समझ में आ सका। यानी बहुत ज़्यादा सोच विचार करने के उपरांत यानी बाद में इसी प्रकार की अनुभूति यानी इसी तरह इसी प्रकार का उन्हें एहसास हुआ कि शायद उन्हें पहले कहीं देखा है। राजेंद्र बाबू की मुखाकृति ही नहीं, उनके शरीर की संपूर्ण गठन में एक सामान्य भारतीय जन की आकृति और गठन की छाया थी। अतः उन्हें देखने वाले की को कोई ना कोई आकृति या व्यक्ति स्मरण हो जा हो आता था और वो अनुभव करने लगता था कि इस प्रकार के व्यक्ति को पहले भी कहीं देखा है। यानी एक भा आम भारतीय के चेहरे के जैसा राजेंद्र बाबू का चेहरा था और उनका पूरा शरीर का गठन ऐसा था कि एक संपूर्ण भारतीय व्यक्तित्व उसमें नज़र आता था। तो भारतीय जन यानी भारतीय जनता के एक आम आदमी की तरह उनका शरीर था और उनकी आकृति यानी उनकी जो डेल डोल था, उनका रूप था, रूप का गठन था, वो कैसा था, वो भी ऐसा ही था। और स्मरण होना यानी याद आना कि किसी दूसरे व्यक्ति के बारे में उनकी याद आ जाती थी और वो अनुभव करने लगता था कि पहले भी इन्हें कहीं देखा है। आकृति तथा वेशभूषा के समान ही वे अपने स्वभाव और रहन सहन में सामान्य भारतीय भारतीय कृषक, अब देखिए सामान्य भारतीय भारतीय कृषक का ही प्रतिनिधित्व करते थे। यानी राजेंद्र बाबू की जो वेशभूषा थी, उनका जो पहनावा था, कपड़े पहनने का जो तरीका था, वो ऐसा लगता था कि उनका उनका स्वभाव यानी उनका जो स्वभाव था वो भी कैसा था, रहन सहन एक आम भारतीय कृषक यानी किसान की तरह था और वो एक किसान का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। प्रतिभा और बुद्धि की विशिष्टता के साथ साथ उन्हें जो गंभीर संवेदना प्राप्त हुई थी वही उनकी सा, सामान्यता को गरिमा प्रदान करती थी।
अब उनकी जो प्रतिभा है, यानी कि उनकी जो आ, आ, एक क्षमता होती है बुद्धि की और एक विशिष्टता विशिष्टता है, यानी कि खासियत है, वो उन्हें क्या करती थी, गंभीर संवेदना प्राप्त हुई थी। अब ये गंभीर संवेदना कौन सी होती हो सकती है कि वो उन्हें एक आम भारतीय की तरह ज़िंदगी जीने का गरिमा यानी गौरव प्रदान करती है, उन्हें फ़ख्र महसूस होता है। व्यापकता ही सामान्यता की शपथ है, परंतु व्यापकता संवेदना की गहराई में स्थिति बनाए रखती है। अभी कह में व्यापकता है, यानी ये सामान्यता में है, और सामान्यता क्या करती है, ये एक शपथ दिलाती है और संवेदना की गहराई में स्थिति बनाए रखती है। कौन सी संवेदना? ये आम लोगों से मिलना और लोगों से बात करना, लोगों से समझ रखना, ये क्या है, आम जो लोगों से संवेदना रखना, ये राजेंद्र बाबू की ज़िंदगी की खासियत है। उनकी वेशभूषा की अस्त व्यस्तता के साथ उनके निजी सचिव और सहचर भाई चक्रधर जी का स्मरण अनायास होता हो आता है। यानी उनकी जो वेशभूषा थी, उनका जो पहरावा था, उन पह, कपड़े पहनते थे, तो उसका उसको देखकर उनकी अस्त व्यस्तता यानी उनका जो बिखराव है, अस्त व्यस्त होना यानी जो कपड़े हैं वो बराबर सही ढंग से पहने नहीं होते थे। तो उनके जो निजी निजी सचिव थे, सहचर सहचर यानी साथ में रहने वाले, तो निजी सचिव जो थे जो या फिर उनके जो सहचर थे भाई चक्रधर जी, तो ये साथ रहने वाले चक्रधर जो थे उनको उनको उनका भी ऐसा ही स्मरण होता था, ऐसी ही याद आती थी। तो जब मोज़ों में से पांचों उंगलियां बाहर निकलने लगती, जब जूते के तले पैर के तलवे के गवाक्ष बनने लगते, जब धोती कुर्ते कोट आदि का खद्दर अपने मूल ताने बाने में बदलने लगता, तब चक्रधर इस पुरातन सज्जा को अपने लिए सहेज लेते। यानी चक्रधर जी जो थे उनके निजी सचिव, वो क्या करते थे, राजेंद्र बाबू के जो पुराने जूते थे, मोज़े थे, वो पूरे फट जाते, या फिर धोती कुर्ते कोट आदि जो खद्दर के थे उसके ताने बाने जब टूटने लगते तो वो पुरातन सज्जा के लिए चक्रधर जी उनसे मांग लेते थे और उसे सहेज कर रखते थे, संभाल कर रखते थे। उन्होंने वर्षों तक इसी प्रकार राजेंद्र बाबू के पुराने परिधान से अपने आप को प्रसादित कर कृतार्थता का अनुभव किया था। मैंने ऐसे गुरु शिष्य का या स्वामी सेवक अब तक नहीं देखे। यानी चक्रधर जी क्या थे, राजेंद्र बाबू के सेवक थे और वो वर्षों तक क्या करते थे, राजेंद्र बाबू के पुराने जो परिधान है, परिधान यानी वस्त्र कपड़े, तो वो पहनने का जो कपड़ा होता है उसे क्या करते थे, उसे वो प्रसादित करते थे, यानी अलंकृत करते थे, यानी पहनते थे। और वो क्या करते थे? कृतार्था बताते थे, यानी उसको कृतार्था या किसे कहते हैं? यानी कि वो संतुष्टि हो जाते थे, यानी संतुष्ट हो जाते थे, अपने आप को संतुष्ट बताते थे कि वो राजेंद्र बाबू के कपड़े पहनकर बहुत संतुष्ट है। और ऐसे जो गुरु शिष्य है, स्वामी सेवक है, शायद ही कहीं मिले होंगे जो अपने स्वामी के कपड़े परिधान करके खुश होते हैं, संतुष्ट होते हैं। राजेंद्र बाबू के निकट संपर्क में आने का अवसर मुझे सन 1937 में मिला, जब वे कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में महिला विद्यापीठ महाविद्यालय के भवन का शिलान्यास करने आप प्रयाग आए। यानी राजेंद्र बाबू से मिलने का संपर्क कब मिला था महादेवी वर्मा को? जब वो 1937 में कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में महिला विद्यापीठ महाविद्यालय का शिलान्यास करने आए थे। ये कहाँ पर हुआ था? प्रयाग में, प्रयाग यानी इलाहाबाद में। उनसे ज्ञात हुआ कि उनके संयुक्त परिवार में पंद्रह सोलह पौत्रियाँ हैं जिनकी पढ़ाई की व्यवस्था नहीं हो पाई है। यानी राजेंद्र बाबू ने उस वक्त बताया कि उनके परिवार में कुल पंद्रह सोलह उनकी पौत्रियाँ हैं। पौत्रियाँ यानी वो दादा जान हो गए थे और बहुत छोटी छोटी उनके घर में बच्चियाँ थी और उनकी पढ़ाई की व्यवस्था यानी इंतज़ाम नहीं हो सका। मैं यदि अपने छात्रावास में रह रख कर उन्हें विद्यापीठ की परीक्षाओं में बैठा सकूं तो उन्हें कुछ विद्या प्राप्त हो सकेगी। यानी यहाँ पर राजेंद्र बाबू ने एक इच्छा भी जाहिर की थी कि वो उन्हें उनकी पौत्रियों को छात्रावास में रखकर विद्यापीठ में परीक्षा में बैठाने की चेष्टा करना चाहते हैं और ताकि वो पढ़ लिख कर कुछ बन जाए। छात्रावास किसे कहते हैं? हॉस्टल को कहते हैं। पहले बड़ी फिर छोटी फिर उनसे छोटी के क्रम से बालिकाएं मेरे संरक्षण में आ गई। यानी महादेवी वर्मा के संरक्षण में आ, बहुत सारी बालिकाएं जो राजेंद्र बाबू के परिवार से थी, पहले सबसे पहले बड़ी फिर छोटी फिर उनसे छोटी, यानी तीन बालिकाओं को उन्होंने संरक्षण दिया और उन्हें पढ़ाया। उन्हें देखने प्राय उनके दादी और कभी-कभी दादा भी प्रयाग आते रहे। यानी उन बालिकाओं को, उन बच्चियों को, लड़कियों को देखने के लिए राजेंद्र बाबू की पत्नी यानी उन उनकी पौत्रियों की दादी और कभी-कभी दादा यानी कि राजेंद्र बाबू प्रयाग यानी इलाहाबाद जाया करते। तभी राजेंद्र बाबू की सहधर्मिणी के निकट संपर्क में आने का अवसर मिला। यानी तभी राजेंद्र बाबू की सहधर्मिणी यानी उनकी धर्मपत्नी, तो उनके निकट उनके नज़दीक जाने का अवसर मिला, मौका मिला। वे सच्चे अर्थ में धरती की पुत्री थी। यानी जो राजेंद्र बाबू की पत्नी थी वो सच्चे अर्थ में धरती की पुत्री थी। वे साध्वी, सरल, क्षमामयी, सबके प्रति ममतालु और असंख्य संबंधों की सूत्रधारिणी थी, धारिणी थी। यानी राजेंद्र बाबू की पत्नी कैसी थी? ये बहुत ही एक धरती पुत्री थी, साध्वी के जैसा वो रहती थी और एकदम सरल उनका स्वभाव था। क्षमामयी यानी कि किसी किसी पे भी गुस्सा नहीं होती थी, कभी भी क्षमा कर देती थी और सबके प्रति ममतालु और असंख्य संबंधों की सूत्रधारिणी थी। यानी कई सारे लोगों से जब संपर्क संपर्क होता था तो वो क्या करती थी? लोगों से मिलने की चेष्टा किया करती थी। उम्मीद है ये आप वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगले वीडियो में दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।